हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको suji ka halwa बनाना बता रही हूँ। सूजी के हलवा के लिए इंग्रेडिएंट्स, हमें सूजी चाहिए एक बाउल, शक्कर चाहिए एक बाउल, ये घर की दूध की मलाई है हाफ कटोरी, ये desi ghee है हाफ कटोरी, ये तीन छोटी इलायची है और हमने ये ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, किशमिश, बादाम, पिस्ता और काजू। बादाम को हमने दो पीस काट लिए हैं और पानी लगे। सूजी के हलवा के लिए हमने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई को गरम कर लेंगे। अब हम इसमें घी डालेंगे। एक टेबल स्पून घी लिया है। घी को गर्म होने देते हैं। घी गर्म हो गया है, उसमें हम हरी इलायची डाल देंगे, ड्राई फ्रूट डाल देंगे, एक मिनट तक तल लेंगे। ये हल्के से लाल हो गए हैं। अब हम इसमें सूजी डालेंगे। सूजी को भी थोड़ा सा भून लेंगे। एक मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें शक्कर डालेंगे। सूजी एक बाउल ली थी तो शक्कर भी उतना ही लेंगे हम, बराबर का। पानी हम डबल लेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे, तेज आंच करके थोड़ा पकाएंगे। अब ये गाढ़ा हो रहा है पकाते पकाते। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे। लगातार इसको तेज आंच में चलाते जाएंगे। इसमें एक टेबल स्पून घी और डालेंगे। अब हम इसको ढककर सिम आंच पे पाँच मिनट पका लेंगे। तो ढककर हम पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट हो गए हैं, ये हलवा तैयार हो गया। अब हम इसको प्लेट में निकाल दें। suji ka halwa बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बना है। आप एक बार घर पे जरूर ट्राई करें।
बहुत ही अच्छा बना है, आप भी घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें।